नमस्कार दोस्तों उम्मीद करता हूं बच्छे होंगे और आज का एपिसोड है उसमें हम डीपीवी फॉर जो है इलेक्रिकल मसीन की उसको हम डिसकस करने जा रहे हैं तो यह जो है यह भी काफी इंपोर्डेंट है भई और इसके जो कोशन्स हैं वो भी बहुत बढ़िया थे ठीक है तो चलिए मैं पहले आंसर दे देता हूं टोटल इसमें 10 कोशन है ठीक है और पहले बार आंसर देख लिजे लेकिन एक बार मैं आपको बता दू कि जो डीपीवी का लिंक है वो नीचे हमने सेयर कर दिया है गूगल ड्राइव लिंक आपको दे रख है तो वहां से आ आइन करके और डिसकेशन कर सकते हो ठीक है दोस्तों तो चलिए स्टार्ट करते हैं वहीं तो मेरे पास टोटल टोटल दस कोशन है मैं आप आप आंसर देता हूं पहले ज़रा देखेगा क्या अंसर है मेरे पास वोशन नम्मर वन question 2 question 3 4 5 6 7 8 9 and 10 तो टोटल दस कोशन है ज़रा देखेए मेरे पास जो आंसर है question 1 का जो आंसर आया है वो है point 04658 question number 2 answer is 121 121 question number 3 answer is 4.925 4.925 question number 4 question 4 का जो मेरे पास आंसर आया हुए दोस्तों वो मैं आपको बता देता हूं question number 4 का मेरे पास आंसर है 22 2223 watt 2223 watt ठीक है question number 5 answer is 750 watt 750 and 250 दो गॉलक है तो 250 एक और भी आएगा ठीक है question number 6 answer is Kalgadda question number 7 2.334 2.334 question number 8 69.82 watt question number 9 5.882 5.882 and question number 10 37.38 37.38 यह answer है तो total मेरे पास 10 questions है और 10 questions के मैंने आपको answer दिये है ठीक है एक बार आप चेक कर लिजिएगा कौन सा question आपका गलत हुआ है तो आप सीधा उसी question पर आए और अपना समय बचाईएगा तो मैं आपको एक बात और बता दूँ ऐसा हो सकता है कि मैंने कोई calculation mistake करके और answers मेरा में भी different आया हो आपसे तो एक बार आप मेरा solution देख लिजिएगा ऐसा हो सकता है कि calculation mistake हुई हो बट मैंने कोशिस किये कि minimum कम से कम calculation mistake हो ठीक है तो चलिए दोस्तों पहला question बहुत ही बढ़ी है जड़ा देखिए आपको क्या question दे रखा है question number one देखिए वह question number one में आपक को एक diagram दे रिखा है circuit diagram कुछ इस तरह का दिया हुए है यहाँ पर मेरी कोई line है distribution line या ट्रांसर लाइन बोल दीजिए आप इसको ठीक है और यहाँ पर 1000 वोल्ट दिया हुआ ठीक है और इस तरफ आपका transformer दे रिखिए यहाँ पर आपका transformer लगाया हुआ है एक और transformer यहाँ पर दिया हुआ है अच्छा आप calculator लेकर बैठने भी क्योंकि जो values मैंने लिए है वो मैंने random values ले लिए ठीक है तो उससे क्या हो गया calculation थोड़ी सी आपकी calculation में थोड़ी सी लेंदी होगी है ठीक है अगर मैं एक्जाम के लिए frame करूँगा ऐसे question को तो उसमें मैं values को accordingly select करूँगा windings पर ध्यान दिजेगा windings पर ध्यान दिजेगा यह winding मैंने इस तरह नहीं है इस इसको मैंने थोड़ा चेंज कर दी है ठीक है हाँ जड़ा देखेगा orientation बड़ी important है windings की क्योंकि आप इसमें गलती करते हो ठीक है देखेगा कुछ इस तरह से ठीक है और यह जो point है यह आपका positive से connect है उपर और यह जो point है यह negative से connect है ठीक है जी और इस point को बोला xa यह जो point है यह यहां से connect है ठीक है और यह जो side है मेरे पास यह xb and this is yb कुछ इस तरह का दे रिखेगा दोस्ते xb yb ठीक है अब सुनी क्या कर रहा है यह कर रहा है यह कर रहा है the two transfer a and b are connected in parallel as shown below the output terminal xa and xb xa and yb and ya and xb are connected together xa and yb xa and yb यह connected है and ya and xb ya and xb यह आपके connected है together ठीक ना कुछ इस तरह का दे रिखा है अच्छा अच्छा r1 x1 दे रखा आपको a transformer का r1 plus j x1 transfer a का आपको दिया हुआ है और वो दे रखा आपको 2 plus j2 तो यह question अपने आपे थोड़ो सा इसकी statement जो है वो थोड़ी सी लंबी है ठीक ना और r2 x2 a transformer का जो है secondary side का जो दे रखा है a transformer का वो आपको दे रखा है 0.02 plus 0.02 j.02 इतना ohm आपको दूसरी तरफ का दिया हुआ ठीक ना अच्छा एक चीज़ और सुनिएगा यहाँ पे यह दे रखा है 1000 से 102 तो यह low voltage side का होगा impedance क्यों भई क्योंकि जिदर voltage low होती उदर current जादा होता है और current जादा होगा तो जो resistance और जो reactances की value आएंगी वो थोड़ी small हो जाएंगी ठीक है ना तो ध्यान दीजेगा दोस्तों यह important है ठीक है ना यह secondary side का आपको resistance and reactances दे रखे रखे और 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 यह primary side का दे रखे ठीक है भी चलिए आप जड़ा देखिए इधर का इसका इसका r1 plus jx1 जो इसका बनेगा वो आपका बनेगा और यह जो है यह मेरा b है भी बी का है इसकी जो value है that is 1 plus j1 1 plus j1 और दूसरा r2 plus x2 जो मेरा b transformer है उसकी जो value है वो है 0.01 plus j.01 ठीक है जी इतने ओम इसकी दूसरे की value दे रखिया ध्यान दीजेगा दोस्तों कुछ इस तरह का दे रख ठीक है भी the current supplied by the source आप से यह पूछा है कि कि कितना current source supply करेगा यह पूछा है question बहुत ही प्यार है ठीक है तो जोने देखिए statement को दुबारा नहीं लिगना होता बट मैंने लिग दिया क्योंकि आपको समझाना था मुझे जोने देखिए दोस्तों क तो जब देखिए अब connection कैसे करेंगे यह important है वही क्योंकि आगर आपने mistake कर दी तो अब गए काम से ठीक है जब देखिए यहां पे दोनों की same supply है ठीक है तो अगर मैं next slide पर हूँ तो इसका R1 और R1 X1 R2 X2 अलग अलग winding का दिखा देता हूं ठीक है तो जब देखिएगा प और इधर आपका जो दूसरी साइड है सेकेंडरी साइड उसका है R1 X2 इस तरह का है और आप देख सकते हो value जो है 2 प्लस J2 इस तू प्लस J2 और यह जो दूसरी value आगी है क्या बनेगी 0.02 प्लस J.02 यह आपके दूसरी value आगी दोस्तों सही है बई और यहां पे 1000 वोल्ट है यहां पे 1000 वोल्ट है अब आईए अच्छा इस current को मैं इस वोल्टेज को मैं वी माल लेता हूं तो यहां पे आपकी दूसरी वोल्टेज होगे turn ratio आपका 1000 to 102 है 1000 to 102 है और क्यों न इसी को वोल्टेज माल लूँ है ठीक है तो देखते हैं क्या बनता है ठीक है दूसरे case में क् है कि transformer जो है उसको मैं इस तरह से दिखा रहा हूं दूसरा transformer यह थोड़ा सा लंबा जाएगा question मतलब अगर आप सही से करेंगे इसको बट यह इतना भी लंबा नहीं है मैं इसलिए मेरा time लग रहा है विकोज मैं आपको समझाने की कोसिस कर रहा हूं ठीक है और दूसरी बात इसमें इस बार ऐसे connection नहीं है इसमें यह इस तरह का है और यहां पे अगें यही मेरा source लगा हूँ है इसको मैं यहां पे ले आता हूँ और इसको मैं यहां पे ले आता हूँ बस मैंने क्या कर दिया इस बार मैं इस बार इसमें impedances दिखा रहा हूं इसके ठीक है ना इस बार दिखा देते हैं वन प्लस जे वन वन प्लस जे वन इतना ओम है और दूसरी तरफ आईए मैंने अब कुछ नहीं किया नीचे वाली साइड को ऐसे दिखा दिया उपर वाली को डॉट के साथ बिल्गुर्ट सही सब्सक्राइब पमें यह वो है । यहां से करेंट आएगे on तो सुनिए एक काम करता हूँ इसमें करण में आई माल लेता हूँ और इस तरफ माल लेता हूँ आई नोट माल लेता हूं चलिए अब यह जो आई नोट करणट है घूम के इधर से आएगा और यहां पर ऐसे बनेगा डोट यहां पर है और यहां पर है ध्यान दीजिएगा यह आई नोट करणट आपका इस तरफ ऐसे बनेगा के अब मुझे बात आइए यह थो 1000 से 100 का है ठीक है इसका मतलब अगर इधर आई नोड है तो इधर क्या बनेगा इधर आपका आई ठीक है बहुत अच्छा तो यहां पर जो करएंट आ रहे हैं वह है आहीनोक इंटू-組.102 आच्छंप डोट्च से लीव कर रहा है तो एग variant इसमें dot में enter करेगा, बिल्कु सही है भी, तो ये बनेगा 0.102, I note into 0.102, और ये जो current है, ये कितना है बता हो जरा, ये है I note into 0.1, तो आप देख सकते होगे, यहां से actual में, ये current ज्यादा आ रहा है, ये जा कम रहा है, तो इसकी value अपने को calculate करने, केसे लगा देंगे बस, I की value आ जाएगी, यहां पे, बट उसके लिए मुझे, इसका kvl solve करना पड़ेगा ना, कुछ, values लिखनी पड़ेगी ना, तभी तो आप कर पाऊगे, वैसे मैंने जो solution किया हुआ है, मेरे पास जो solution है, उसमें मैंने, यहां पे current ऊपर की तरह माना हुआ है, तो इसमें नहीं ज हटा कर दूँ, तो क्या बनेगा, ठीक है, वो जरह बताता हूँ, ठीक है, इनको आप एक बार हटा दीजे, ठीक है, देखे, मुझकि नहीं है, असानी है, मैं दूसरे मैं उससे बना रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि जो मैंने solve किया, मैं उसी के हिसाब सलता हूँ, जो देखे, कितना, I note into 0.1, अब सोचे, I note into 0.1 इधर आया, और आगे कितना जा रहे है, I note into 0.102, तो इधर से कितना आएगा, ये बनेगा, I note into 0.002, ये current जाएगा, और इसकी value मुझे पता नहीं है, ठीक है, question बड़ा simple है, तो इस case में मैंने एक voltage भी मान लिया है, यहाँ पे मैंने V मा कि इसको solve गया है, इस voltage को अगर मैं V माल लूगा, तो यहाँ की voltage मेरे पास आजाएगी, कितने आएगी बताऊ जाएगा, V into, ये जो voltage आएगी, VP, मैं इसको VP बोल देता हूँ, तो VP जो voltage आएगी, primary side की voltage, वो बनेगी, V upon में, देखिए, V into, 1000, upon 102, उस तरह का बनेगा, ठीक ह ये voltage, अच्छा, अब जरह देखिए, अब कैसे करेंगे इसमें, यहाँ की voltage को कैसे लिखोंगे फिर, यहाँ की voltage को ऐसे V की term में नहीं ले सकते हो, इसको VA बोलेगी, तो V, अगर इसको मैं VA बोल रहा हूँ, तो इसको VB बोलेगी, तो उसके हिसाब से फिर यहाँ की voltage 10VB, अगर इधर VB है तो इधर 10VB, इधर VA है तो यह क्या बन जाएगा VA इंटू, 1000 upon 102, इस तरह का बनेगा VP की वाले, तो आप सुनिए, अगर मैं KVL लगाँगा इसा, इधर वाले लूप में KVL लगाता हूँ पहले, यह वाले लूप में लगाता हूँ, तो यहाँ से च KVL लिखा है, वो कहाँ पर लिखा है सुनिए, पहला मैंने इस लूप में लिखा है, यह वाले लूप में, तो ज़रा देखिए, तो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, ज़रा स्लो चल रहा हूँ इस कोशन में, ठीक है ज़रा देखिए, 1000 minus, 1000 minus 2 plus J2, 1000 minus 2 plus J2 into 0.01, 0. 0.102i, यह जो drop है, यह लिख दिया, minus this voltage, and this voltage is V1, या VP, minus VP, equal to 0, यह पहली equation है ठीक है, अब आए दूसरी equation, ठीक है, दूसरी equation इस लूप में चलिए, इस लूप में चलिए, तो 1000 minus, यह जो drop है, 1 plus J1, into, current कितना है बता हो जरा, और यहाँ पर plus आएगा भी, 0.1 into I, और यह जो है, यह मैं इस polarity का ले रहा हूँ, minus, इसको मैं क्या बोलो हो, बता हो जरा, इसको 10VV बोल देता हूँ, minus VV into 10, equal to 0, यह दूसरी equation बन गिया, ठीक है, अभी दो अन्नों आगे हैं अभी, एक आपका VP, एक आपका VP, VP में असल में VA है, असल में ध्यान देजी का, यहाँ पर VA variable है, यहाँ पर VV variable है, और यहाँ पर I, तो 3 variable आ रखे हैं, ठीक है, अब एक काम करते हैं, एक और equation लिखते हैं, कौन सी तरफ, यह वाली तरफ, इधर से चलते हैं, ठीक है, तो इधर बत आ रहे हैं, तो जुड़ेगा, 0.01, प्लस J.01, इन्टू, इस करेंट, और यह करेंट क्या है, बताओ रहा, आई नोट, यह जो करेंट है, वो आई नोट है, या आई लिख दो, आप इसको, आई की टम में लिखाओ ना, या सब को आई नोट कर दूँंको, आई नोट, इन् यहाप भी जुड़ेगा, प्लस J.02, प्लस, इन्टू में आई नोट, यहाप भी आई नोट होगा, और माइनस, इस वोल्टेज, इस वोल्टेज इस वीए, इक्वल टू जीरो, तो आपके वाद तीन एक्वेशन है, तीन अनोन है, वीपी पे मत जाएए, वीपी इस फंक् इस वीपी और आई नोट, उनके उनकी टर्मस में तीन एक्वेशन है, तो मुझे लगता है अब आपको इनके री सफलिंग करना है, इनको सोल करना है, मेरे पास जो आएगा, वो मैं बता जेता हूँ, आई की वेली जो आई, आई नोट की जो वेली आएगी, आई नोट वि ठीक है भी, आप इसको देख लीजेगा एक बार, इसको जिरो डिग्री पे ले लो, कोई फारक नी बढ़ता, ठीक है, इसको 0 डिग्री पे ले लो, उससे कोई दिक्कत नहीं आएगी, ये जो है वीपी, इसका कोई अपना एंगल होगा, जो इसके अंदर ही है, तो मैंने व तो सप्लाई करन्ट है, that will be 0.002 into, तो मैंने इसको कई बार सोल गया भई, मेरे पास जो आंसर आ रहा है, वो यही आ रहा है, तो इसका अंदा मेरी कल्कुलेशन जो है, वो ठीक होगी, इसमें, आंसर विल बी 0.0465, 465 A, ठीक है भी, यह अच्छा कोशन था, तो आपको कोशन नमबर 2 क्या कर रहा है, सुनिए, कोशन नमबर 2 में आपको एक ट्रांस्फोमर दे रहा है, कुछ इस तरह का, और डॉट डॉट डॉट, आपको एक रजिस्टेंस लगा रहा है, और जो रजिस्टेंस की वैल्यू है, that is 10 ohm, यह आपको दे रहा है 10 ohm, और यह है 1000 से 100 बोल्ट का 10 kVA का ट्रांस्फोमर है, 10 kVA, अब सुनिए, क्या कर रहा है, इधर मेरा X है, इधर Y है, this is X and this is Y, एक X दिरिख है, एक Y दिरिख है, R is 10 ohm, ठीक है, is connected at the output terminal of 2 winding transfer, now the same transfer is connected as an auto transformer and the load is 10 ohm, यह करा, same transfer को मैंने as an auto transfer connect कर दिया, और load को मैंने 10 ohm ही रखा, यहाँ पर 10 ohm ही connect करके रखा, और जो auto transfer की rating है, वो कुछ ही इस तरह की दे रखिये, 1000 से, मतलब supply मेरी 1000 है, से 1100, इधर 1100 voltage है, polarity के हिसाब से आप देख सकते हैं, इधर आपका 1000 volt है, supply voltage, ठीक है, अब यह क्या पूछ रहा है, यह ratio पूछ रहा है, क्या Rxy, जो यहाँ से resistance नजर आ रहा था, Rxy, divided by, इस point को A बोल रहा है, इस point को B बोल रहा है, RAB, यह करा यहाँ पर जो resistance नजर आएगा वो, और यहाँ से जो resistance नजर आएगा वो, उनका ratio क्या होगा, यह आप से पूछ है, तो कैसे निकालें दोस्तों ratio को, कैसे calculate करेंगे, त Rxy की बात करों, तो इसको refer कर दो, तो 10 into, 1000 upon 100, मतरब 10 का square हो जाएगा, तो कितना बन जाएगा, यह बन जाएगा 1000 O, यह आपका 1000 O, ठीक है, बहुत बहुत बढ़ी अभी, यह तो आपका 1000 O, अब आपको यह बता नहीं, यह क्या होगा, नीचे वाला, तो नीचे वाला कैसे इधर आगर मेरी 1100 V है, तो इधर जो करेंट आएगा, वो कितना आएगा, जरा सोची, वह आएगा 110 MP, ठीक है, बेशक इसकी रेटिंग नहीं है, 110 की, 100 MP की रेटिंग होगी इधर की, बट एनिवेइ, 110 MP आ रहा है इधर से, और डोट में यह एंटर कर रहा है, तो इधर से 11 MP आएगा इधर, बताब, टॉन रिश्यो से रेफर कर दो आप, बहार से ऐसे कनेक्शन दिखा रहे है, अंदर से तो वैसे कि वैसे है न, ठीक है, तो 11 MP, इधर का करेंट कितना आएगा, बताओ, 110 प्लस 11, तो बन जाएगा, 1 to 1 MP, 121 MP आएगा, तो आप बताए, आर एबी क 1000, डिवाइडबर 121, तो 121 ऊपर चला गया, एक कट गया, तो आंसर विल भी 121, ओन, ठीक है, आंसर विल भी 121, मतलब यहाँ पर ज्यादा रेजिस्टेंस नजर आएगा, तो देखेंगा अभी, मेरे पास जो आंसर है, वो 121 है, अगला कोशन देखें, कोशन नमबर 3, देखेंगा भी, यहाँ पे आपको एक रजिस्टन्स दे रखा है, 2 Ohm का, और यहाँ पे एक कपैस्टन्स दे रखा है, विज्ट ओफ 2 Farad, यह 2 Farad का दे रखा है, और यह जो है, यह है 1 is 2.2, और उपर वाला जो है, वो है 1 is 2.5, 1 is 2.5, ठीकлан, ओर ओमेगा की वालु देख तो लेडियंट पर सेकिंद रेडियंट पर सेकिंड ठीक है आपको क्या बताना है जड़ कुलेंट जो इधर से आपको जो देखने पर नजराएगा उसका मेगे तूल बताने हैं यह वैलिव कलेक्ट करने हैं तो बाइडिफोल्ट हम क्या करेंगे यहां पर डोट लगादव यहां पर दोट लगा देखें तो बताई सबसे पहले तूपो रेफर करते हैं और यह पॉइंट यहां से करेंक्ट होगा यह पॉइंट यह पॉइंट निकाल दो पहले वन अकुन में जे ओमेगा सी ओमेगा सुझ को यह पॉन का प्रेशो आपको नुख सकते हो एक दो फई दर धांस आपके मल्टिप्लाइब रहा है तो इसका अधर 25 से मल्टिप्लाई कर ले इसको क्या बन जाएगा यह आपका बन जाएगा मैनिस जे इस ए 6.25 ठीक है भी अब आपको इसका Z equivalent बताना है ठीक है तो बड़ा आसान हो गया बई क्या एट इंटू माइनस जे 6.25 डिवाइड बाइट माइनस जे 6.25 इसली आप सोल कर सकते हो और इसका मेग इंटूर आपको निकालना है दोस्तों तो इसका जो मेग इंटूर आएगा that will be equal to मैं आपको मेग इंटूर बता देता हूं मेरे पास जो इसका मेग इंटूर आ रहे है that will be equal to मेरे ख्याल से एक मिनट रुक्येगा मैंने कुछ मिस्टेक कर दी 1 by 4.25 तो नहीं ठीक है ठीक है एक बड़ चेक कर लिजेगा दो डेसिमन है ना हाँ तो हाँ ठीक है जी तो मेग में टूर जो आएगा वह आएगा 4.9252 यह बनेगा तो एक बार इसको देखे भई क्या बन रहा है मेरे पास ठीक है 6.25 आए यहां पर मैंने इसको 25 by 4 लिखा हुआ है तो मेरे खाल से ठीक है करेक्ट चलिए तो इसका में टूर आएगा 4.9252 आप इसको चेक कर लिजेगा नेक्स आयों कोशन नम्बर 4 तो कॉशन नमर 4 देखे कॉशन बर 4 भी बहुत अच्छा कोशन है कोशन बर 4 में क्या दे रिका है 100 to 200 V 100 से आपका 200 V का कोई ट्रांसमर है एक तरफ 100 V है दो आप ये क्या रहा है 200 V ट्रांसमर है ठीक है single phase transformer है has low voltage side of inductance single phase का transformer है और low voltage side का जो inductance दे रखा है that is equal to 2 mH 2 mH and the high voltage side inductance of L2 जो दे रखा है that is 8 mH and इनका जो M दे रखा है आपको that is equal to 3 mH इनका जो M दे रखा है वो है 3 mH now a load of 10 ohm is connected at the load terminal of the transformer ये करें load लगा रखा है हमने और कितना है बताओ जोना 10 ohm का load है तो resistive load है आप पालो 10 ohm का ये connect किया गया load terminal पे high voltage side the power absorbed by the load if the source of 100 volt 50 Hz is acting as a source or input of the transformer ये करें input जो लगाई है मैंने वो कितने की लगाई है बताओ आपको 100 volt की लगाई है आपको पताना है पावर कितनी absorb करेंगा पहली बात तो ये कि ये जो 100 to 200 आपको दे रखा है ये ठीक नहीं है मेरे इसाब से यहाँ पर एक छोटी सी mistake है ठीक है अब आप बोलो के कैसे साथ 100 to 200 आपको ये ठीक नहीं है ठीक है ठीक है क्यों ठीक नहीं है अब बोलो के दिक्कत क्या है इसमें एलवन दे रखा है यहां से हम निकाल लेंगे ठीक है तो अगर एब आप लो की मैं बात करो है इस N1 बाइन टू टॉन रिशयर उसकी जो वैलिव खोते वह होती है रूट ऑफ एलवन बाइन दू ठीक है लेकिन वह तब होती है जब यह क्या हो जब के की वाली वन हो मतलब आइडियल ट्रांस्वमर उसके में ऐसा होता है ठीक है एक है आपकी root of L1 by L2 होती है जब ideal transformer होता है तो खेर यहाँ पे अगर आप देखोगे एक ही value क्या है बताओ जरा 1 by 4 तो 1 by 2 बनेगी इस is 1 by 2 आप देखो ने L1 by L2 करोगे तो 1 by 4 बनेगा और root लोगे तो 1 by 2 आएगा तो यहाँ से भी तो 1 by 2 ही है तो आप बोलो के सर यह अब M की value जो है वो कितने हैं बताओ जरा वो है मेरे पास 3 mH और root of L1 L2 कितना है बताओ जरा 16 4 mH आ जाएगा यहाँ पर क्योंकि 16 का square करोगे ना square root लोगे तो इसका मतब इस इस नोट जरूरत नहीं है ठीक है 100 to 200 वोल्ट इसके जरूरत नहीं ठीक है यह गलत है तो कई बार rectify करना question को वो भी एक अच्छी चीज है आप question को rectify कीजिए ठीक है तो वो एक अच्छी बात है इसमें statement में थोड़ी काशी मिस्टेक है लेकिन यह इसका यह मतलब नहीं कि इसको मैं सोल नहीं कर रहा हुआ ठीक है तो तो आपको यह पता होना चाहिए तो अब इसको सोल कैसे करें देखिए मेरे आपास सेल्फ इंडेक्टेक्टेंस दे रखा है इधर का और फूबजी तरफ का के और इंके बीचमें टेजें ब्सिए रखार यह मेरे पास ठीक है कि और यह enfants यह कर मैंने लोड लगा यहे न हो छंग है ज़ंक है अब और इधर मेने सोर्स दिया है सो वोल्ट का आपको बताने पावर्लोस कितना आएगा तो मुझे रखते हैं तो नेटवर्क ठीरी का कॉश्चन हो गया ठीक न और रजिस्टेंस देरा लगा रखा दस ओम का हाज आपको बताने कि वही कितना पावर्लोस होगा ठीक है अब एक दिख़त हो रहे सुनिए क्या मुझे ये कैसे पता अच्छा इसने ौफल्टी साइडर मैं अब रखार फोल्टी साइब का इस देर है एधर हैकंड रूटी सालिडे धिकना तो लह वूल्टी साइड पे आपको हंडर्ड वों से होल्टी अप्लाई गया बतर्तर्व एत आईवन माल लो इस करन को आप आई टुमाल लो ठीक है और आपसे पुछा है आप से पुछा है अब पावर एब्जोर्ब बाइद लूड ये लोड कितनी पावर एब्जोर्ब करेगा तो अगर आई टुवा गया तो इसका अंदर यहां पर के भी लगा दीजिए और यहां प आपको पता होना जी भी एनस्टू माइनस त्री डी आई टू बाई टी टी विल बीकॉल टू जिरू पहली पॉइसन यह बनेगी और डी बाई टी की जगा जे ओमेगा कर दो ओमेगा आपको दे रखा है फंडर पाई 50 हर्ज है न ठीक है तो ओमेगा इस हंडर पाई ठीक है भ इसे यहां से आप लिए टी दी फासुपर अपर वाली में पुट कर दो यहां से इस ईक 14.91 एंगल आएगा कुछ ज़रूरत नहीं एंगल कि और यह RMS वैल्यू है यह कैसे पता RMS वैल्यू है क्योंकि जो 100 वोल दे रखा था यह RMS दे रखा तो अब बताईए जो पावर आएगी 14.91 इसका स्क्वेर इंटु क्या कर दो R यह आजाएगा ठीक है तो आंसर विल बी मै आपको बताएता हूं जो मेरे पास आंसर है वो है 222223 एक बार आप चेक कर लेना यह आंसर है अच्छा कुछ लोग बोलेंगे सार इसको ट्रास्वराइज मेगेनेटीकली कपल सर्किट नहीं कर सकते क्या बिलकुल कर सकते जब देखिए मैं आपको समझाता हूं जब भी इनके भीमेंटेंस पता है इदर का एल बन और इधर का एल टू इधर का अगर एल टू पता है और इनके बीच का मीच्छ एल इंडेक्टेंज माली जे अम है टीक है तो आपको याद होगा मैं ट्रांस्मर गो इस तरह से लगा दिखाता था एल टू minus l1 minus am यहाँ पर जो होता था वो क्या होता था बताओ जरा यहाँ पर जो मेरा होता था वो होता था l1 minus am यह जो होता था यह होता था मेरा am और यहाँ पर क्या होता था बताओ जरा यहाँ पर होता था a square l2 minus am बोलिए इस तरह से आप पढ़ते थे यह transformer में represent करने का तरीका A is my turn ratio A मेरा क्या होता था turn ratio इस तरह से हम इसको दिखाते थे ठीक है आप सुनिए का लेकिन हमने network theory में पढ़ा है कि जब भी कोई ऐसे magnetically coupled circuit आए उसको आप equivalent T में represent कर सकते हो उसको equivalent T में represent कर सकते हो और equivalent T क्या बनता है यह होता है M यह होता है L1-M और यह होता है L2-M अगर आपको ध्यान हो तो इसका मतलब अगर मैं इसको और इसको compare कर हूँ तो इसका मतलब A की value क्या होनी चीए अगर यह circuit दे रखा है तो उसको मैं ऐसे भी represent कर सकता हूँ और अगर मैं transfer के हिसाब से देखू इसका मतलब यह जो representation है यह तो क्यों तभी valid है जब A की value क्या होगी 1 होगी जब आप A की value 1 मान के चलोगे तब आप बोल सकते हो हाँ जी जब भी आपको coil के जो self inductances है वो दे रखे हो जब भी आपको coil के self inductances दे रखे हो तो आप T लिख सकते हो लेकिन उसके में A की value मतलब उसको transfer की तरह से दिखा सकते हो बड़ उसके में A की value क्या रखनी है आपको 1 रखनी है ध्यान दीजेगा यह बड़ा important case है ठीक है जब भी आपको self inductances दे रखे हो और mutual inductances दे रखे हो और आपको transfer की तरह represent करना हो वह वाला जो पुराना representation आप करते थे transfer as a magneticly coupled circuit उस तरह से अगर आप represent कर रहे हो तो एक ही value को 1 दिखाना है always याद रखे फिर आप बोलो कि यह कब दिखाते है यह कैसे कई बार क्या होता है आपको leakage leakage inductance दिया होता तो यह leakage inductance है दोस्तों ठीक है अगर leakage inductance देखे और तब हम यह model directly use करेंगे ठीक है तब हम इधर से ना जाके इधर हम यह directly use करेंगे यह मेरे leakage inductances है इससे leakage reactance बनेगे और side में आपका R1 R2 भी आ जाएगा ठीक है resistance जो आएंगे winding के और यह referred resistance यह referred आपका inductance होगा तो अगर यह पिछला question जो था इसको अगर मैं solve करता तो जल देखे कैसे अगर मैं इसको equally ऐसे दिखा था तो मैं इसको equivalent दिखा सकता था बट क्योंकि यह self inductance है तो मैं इसको एक ही value क्या लेकर चलूँगा बताव रहा एक ही value इसमें मैं लेके चलूँगा तो आप बताव यहां पर क्या बनेगा यहां पर बनेगा यहां बनेगा एक और कॉशन है इसी तरह का इसी डिपीप में आगे ठीक है तो इसको आप ऐसे सोल कर सकते हो ध्यान दीजेगा यह जो वैल्यूस होती है आप यह जाता है तो इससे भी आंसर आपका सेम आएगा आपका फॉर्थ नेक्स्ट नमबर फाइव क्या कह रहा है सुनिए आपको कुछी इस तरह का दे रखाए यह फि सी बाई एफ टेक है और यह मेरा एफ इन हर्ट और आपको कुछ इस तरह का इस तरह की लाइन दे रखे एव और यहाँ पे पीजिवा की वैल्यू ऐ FIWU और यहां पे टैन दे रिखा है इस पने प्रवेट जो सबैली आ है और यह वह रहे आप ये क्या कर रहा है एडी करन्ट लोश एंड ऐस्ट्रसिस लोश एड़ 50 हर्ट्स आर र्स्पेक्टीवली एड़ी करेंट सुर्क रहे होगा और हिस्तरेसिस लोश पूछ रहे है कितना होगा एड फिफ्ती हर्ट्स प्रेंट सुनिये पीसी बाइफ, एफ के साथ इंक्रीज हो रहे हैं, आप सुनो, मैं जानता हूं जो कोरलोस होते हैं, वो होते हैं के एफ स्क्वेर बीम स्क्वेर, यह कोई फोर्मुला याद करने जरू नहीं, बस पीसी और पी यह पीच के फोर्मुली याद होने चाहिए, के एफ बीम की तो, विच इस दिस, के एफ बीम की पावर एक्स, इसका उन्दे स्केट लाइन एक्वेशन है, और इसका जो स्लोप बनेगा इस लाइन का, that is equal to, इसका जो स्लोप है, वो है के इबीम स्क्वेर, के इबीम स्क्वेर, समझा है भी, ध्यान देजेगा, तो यह बनेगा स्लोप और यह बनेगा initial value इसकी, तो अगर यह initial value आगी, तो आप से पूछा आप से पुछा आप स्लोप निकाल दूँ इसका, तो के इबीम स्क्वेर आ जाएगा, उसको अगर मैं एफ स्क्वेर से और मुल्टिक्लाई कर दूँगा, तो मेरे पास एडी कर लोस आ जाएगा, तो के के इबीम स्क्वेर क्या बनेगा बता हो जरा, के इबीम स्क्वेर जो बनेगा, इसका स्लोप देख लो क्या बनेगा, वो बनेगा 3 by 10, 0.3 बन जाएगा इसका स्लोप, ठीक है, 8 minus 5 divided by 10 minus 0, तो अब बताइए, तो एडी कर लोस जो बनेगा, वो बनेगा 3 by 10 into 50 का स्क्वेर, ठ तो simply इसका भी आप answer निकाल सकते हो, यह बन जाएगा 250 into 3, तो 750 watt आ जाएगा, ठीक है भी, तो एडी करन्ट लोस और हिस्टेसिस लोस आपने फड़ाफट इसमें निकाल दिया, असान question था, next आईए, अगला question, question number 6, question number 6 क्या कर रहा है, सुनिए, question number 6 में कर रहा है, the maximum efficiency of two winding, और unity power factor is 98%, यह कर रहा है, 98% आ रही है, maximum empty, ठीक है, और underrated load यहारी है, मतलब, at rate load यहारी है, rested load यही, maximum empty right, ठीक है, और 98% है, और आपको क्या दिर्खाए, power factor बताएए, unity power factor यहारी हो, यूनिटी पार फेक्टर पर है आपको यह एफिजन सी में तो सुनिए यहां से मैं क्या लिए सकता हूं पॉइंट नाइन इट इस इकुल डू अब के भी रेटिंग आपको दे रखिए ट्रांस्वर को अगर आप देखोगे के भी रेटिंग लेकिन इसकी हाँ दे रखिए भी 1000 से 100 कर रहा है 10 के भी तो 10 इंटू 10 इस टुपार 3 इंटू 1 डिवैर भाई 10 इंटू 10 इस टुपार 3 प्लस 2 PC कि कि कुछ इस तरह से बने गई है यूनिटी पार वेक्टर है रेटिंग लोड है तो मैंने इसको डाउन भी नहीं किया तो अब बता यह जो PC बना वो क्या बना यहां से यहां से मेरे पास कोर लोस आएगा वह मैं आपको बता देता हूं दोस्तों जो मैंने कल्कुलेट किया है तो पीसी वह बन रहे टू जि ने बोगी रेटिड लोड पर रेटिड लोड का मतलब क्या है जाड़ा देखें जब मेरा करंट इसमें रेटिड था धियाँ दीजीगा जब इसमिल रेटेड करण जा रहे है और रिकिटन कितना है यह आपका जो ट्रांस वर रिखाए थाउंद से अंडर्ड वोल्ट का दीख्टन के लिएगा तो इसका नतरा आपकी लोग वर्टेसाइड अंग है देखुँ तो लोग व्टेसाइड्स बोल दूनेजिए तो तो उस case में जब मैं rated load यहां पर लगाऊंगा ठीक है rated load लगाऊंगा तो आपकी जो efficiency और 98% है तो मैंने PCA और POMIC निकाल दी अब क्या कहा है सुनिए इसमें यह कह रहा है if the same load is connected load मेरा same है ठीक है to an auto transfer the efficiency will be efficiency आपको बताना efficiency क्या होगी तो load मेरा 10 kVA का ही है 10 kVA का ही load है at unity power factor unity power factor यह मेरा load है same load मैं connect कर रहा हूं auto transfer पर आपसे पुछा efficiency क्या होगी तो आप auto transfer का मतलब है connection मैंने change कर दिये थोड़े ज़रा देखे अब connection मेरे change हो गए ठीक है और auto transfer की rating आपको दे रखी है कितने बताओ जड़ा एडिटिव है मतलब 1000 से 1100 कर रहा है तो जब देखे यहां से यह डोट था यह डोट था अच्छा एक बात और देखे मैं यह भी हटा देता हूं अब यह करन नहीं आएगा भी ठीक है और यह है मेरी 1000 वोल्ट यह मेरी 1000 वोल्ट और यहां पर लोट लगा है आपका auto transfer पे लेकिन जो transfer पर जो लोट लगाया हूं कितना बताओ जड़ा 10 kVA का है at unity perfect same load लगाया गई at unity perfect लेकिन इस बार जो यह voltage हो चुग है यह आपकी 1100 वोल्ट हो रखिये तो आप बता सकते हो current कितना आएगा इसमें तो current जो आएगा that will be 10,000 upon 1100 यह कट गया दोस्तों और यह बन गया 100 by 11 इतना current आ रहे है अब सुनिएगा ध्यान से सुनना यह जो current आ रहे है इसमें से आ रहे है दोट से और यह यहां से फिर इधर आएगा तो इसमें अब आ रहे है 100 by 11 इस winding में current तो इसमें कितना आएगा फ 11 इसमें आ जाएगा तो इसका मतब आउट पूट पावर मेरी अभी पी उतनी है तरह देखिए अगर मैं efficiency निकालूं तो आउट पूट पावर मेरी अभी पी उतनी है 10 इंटू 10 इस पार 3 और यूनिटी पार फेक्टर है वन ठीक है डिवाइड भाई बदाए यह आउट प पर जो ओमी क्लोस है वो बदल जाएंगे वाइंडिंग के अंदर अब करेंट कम हो गया यहां पर हंड़े कितना करेंट होता था पहले अगर आप देखें पहले रेट्ट करन कितना था लोग वोल्टी साइड वह अंडर एंपियर अब कितना हो गया हंड़े बाई लेवन त इदर होता था अब यह फंड़ेवन हो गया और यह टेन वाइलेवन टाइमस आपका करण कम हो गया तो ओमी को जो है वह 1 वाइलेवन के स्क्वेर टायमस हो जाएगे समधा ध्यान दीजे का दोस्तों इस तरह से मैंने इसको गिया है तो मेरे पास जो अंसर आया है दोस्तों वो मैं बतायता हूँ वो है 98.98 आप जड़ा निकाल देना 98 इंटु हंडड़ कर देना भी ठीक है 98.98 यह कुछ है 98.98 एक बड़ देख लीजिए अब ठीक है तो मेरे पास कुछ इस तरह का अंसर है एक ना इसको आप सोल कर लिजिए ठीक है तो हाँ जी मेरे खाल से कॉश्चिन यह मेरा आंसर जो है यह ठीक है तो आप एक बार चेक करना ठीक है तो इतना अंसर आना जी आपका इतना परसेंट त लेकिन कोशन बहुत अच्छा था भी द्यान दीजेगा तो नेक्स्स आईए कोशन नमबर सेवन कोशन नमबर सेवन देखिए कोशन नमबर सेवन क्या कर रहा है एक वोल्टेज अप्लाइट टू प्राइमरी वाइंडिंग ओफ अनलोडिट सिंगल फेस टांसवर इस गीवन गया होग के और वो उल्टेज आ होग है four hundred cost omega t plus hundred cost three omega t hundred cost three omega t यह आपको वोल्टेज अप्लाइग की गया है The primary has 500 tons and the frequency of the fundamental components component of the applied voltage is 50 rows the primary has 500 tons 500 tons दे रह किया है प्राइमरी पे and the fundamental component of applied voltage at 50 Hertz जो fundamental है omega या F note आप बोल दो वह हम आपको 50 Hertz यह दे रिखा है ठीक है turns primary की दे रिखे हैं और आपको यह आपको frequency दे रिखे है the maximum value of flux in milliweather आपको बोल रहा है maximum value of flux क्या होगी तो मैं जानता हूँ VT जो होता है वो होता है N d phi t by dt यह होता है दोस्तों ठीक है तो आप बताएए यहां से अगर मैं देखूँगा तो क्या लिखूँगा पता होगा voltage आपको दे रिखा है या फिर यहां से अगर मैं देखू तो मैं बोल सकता हूं voltage की जो maximum value आएगी that will be equal to 2 pi f n 5m यह होता है ठीक है अब बताओ 5m की जो value है पहले fundamental component की नहीं काल लेते हैं न maximum value वो आएगी 400 divided by यह 400 maximum value है divided by 2 pi f 2 pi f ठीक है into n n कितना है 500 ठीक है दी तो आप जाए देखिए 5m की जो value आएगी fundamental जो component आएगा मेरे पास that is equal to जो मेरे पास value आ रखी है वो मैं आपको पहले बता देता हूं वो value आ रखी है मेरे पास जो fundamental component है उसकी वो है 2.5 2.546 2.5465 into 10 is to our minus 3 यह value आ रखी है ठीक है और मैं आपको यह भी बता दूं कि यह जो value आएगी voltage में cosine है तो इससे lag करेगी ठीक है इसका अंदर क्या बनेगी बता है यह voltage यह sin की बनेगी voltage ठीक है ठीक है अब यह अगला अगले का भी ऐसे करोगे लेकिन उसमें क्या हो जाएगा यहां पर इसकी जो value आएगी जो मैंने calculate किया है वो है मेरे पास 2.122 into 10 is to our minus 4 यह max value आइए भई आप क्या लिखो गया यहां पर यहां पर लिखो गया प्लस 2.122 into 10 is to our minus 4 sin of 3 omega t यह बनेगा दूसरे का तो आपको flux की waveform पता चल गए फ्लक्स पता लेगा time के साथ कैसे vary कर रहे है ठीक है अब यह क्या पूछ रहा है जब देखिए यह पूछ रहा है the maximum value of flux in millie weather तो यह 10 is to our minus 3 हटा दो और यहां पर यह point लगा दो यहां पर यह 10 is to our minus 4 हटा दो ठीक है तो यह मेरा मिली में बन गया है और यहां से यह हटा दो और यह decimal यहां पर यह मेरा मिली में आ गया ठीक है और इसकी maximum value पूछ रहे है omega t आएगा आप समझेए ना एक में कोस आएगा कुछ के बना जाएगा यहां पर और एक में के टू कोस्ति ओमेगा यह बनेगा अब यह 0 कब होता है जब omega t की value pi by 2 हो जाए तो omega equal to pi by 2 पे maximum आएगा इसका मतलब और omega equal to pi by 2 पे flux की maximum value क्या बनेगी फिर पूट कर दो omega equal to pi by 2 तो pi by 2 पूट करोगे तो यह क्या बनेगा यह बनेगा 2.5465 अच्छा प्लस यह क्या बनेगा यह 270 बन जाएगा pi by 2 पे 270 बनेगा तो माइनस का आएगा है माइनस पॉइंट 2122 सही है तो अब देग लीजा maximum value क्या आएगी जो मेरे पास answer आया है इसको अगर मैं solve करूँ तो मेरे पास आपको नेक्स आये कोशन नंबर एट कोशन नंबर एट देखिए क्या करें इन अबो कोशन इव नोलोड करेंट इस फांट भी जो नोलोड करेंट है नोलोड पे जो करेंट लिया जा रहे तैट इस एक्वल टू.43 कोस ओफ कोस ओफ ओमेगा टी माइनस 40 डिग्री इतो यह ह है प्लस एक और दे रिखा भी आपको पॉइंट जीरो जीरो एट पॉइंट जीरो एट कोस ओफ बोलिए कोस ओफ थी ओमेगा टी माइनस 10 माइनस 10 डिग्री यह दे रिख यह रहा है अगर मां आई नोट की वैलु यह ले लूँ ठीक है नोलोड पे दे कोर लोस तोटल कोर पूँछी आपको बिली पूछी आप को क्या होगी वोल्टेज आपको दे रखिए यह आपको दे रख्या है और कितनी अबताई ज रहा वो है 400 को समेगा टी प्लस 100 cos of 3 omega t यह supply voltage और यह करन्ट यह आ रहा है no load पे तो यह तो देख लो कितनी power जा रही है जो सारी जारी पावर जाएगी और core loss में तो जाएगे क्योंकि no load पे काम कर रहे है तो इसका तो PC will be equal to बताए क्या बनेगा 1 by 2 प्लस अब यह तो पता होना चाहिए अब आपको ठीक है यह आपने पढ़ा होना चाहिए 100 इंटू 08 cos of angle का difference बोले एंगल का difference 69.82 69.82 वोट असान कोशन था पार्शवल रिलेशन में लगा गया नेक्स्ट आई कोशन नमबर 9 कोशन नमबर 9 में क्या कर रहा है for the above question which is question number 7 if the primary voltage is free of third harmonic voltage the percentage change in eddy current loss eddy current loss में कितना percent का change आएगा आपसे यह पूछ रहा है अगर यह यह कहरा है कि इसमें क्या नहोता अगर यह कहरा है कि third harmonic component नहोता तो ठीक है free from third harmonic component अगर third harmonic component नहोता किसमें primary voltage voltage में अगर voltage में third harmonic component नहोता ठीक है तो आपसे पूछ रहे है कि इतना चेंज आता अंगी करनंड लोस में असल मारी करन लिखे ट्समीरील नहीं हमाऀ वह पौर लोस भी कितना यूद्ट लोस में खेंज हो लोगे जरह देखें अब जो पावर लोस आएगी वो कितने आएगी वाइगी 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 फॉर हंड़ इंटू पॉइंट पॉइंट फॉर थ्री कोस ओफ 40 degree यह बनेगा भी तो आप देख सकते हो इसकी value क्या आएगी इसकी जो value आएगी मेरे पास that will be equal to मैं आपको बता देता हूँ ज्यादा डाउन नहीं है थोड़ा सा ही डाउन आएगी से मतलड़ डिफरेंस आएगा वह मैं बताए तो जो डिफरेंस बनेगा वह बनेगा 3.94 इससे 3.94 आप माइनस कर दो मतल़ यह अप्रोक्षिमेटली जो value बनेगी वह बनेगी 69.82 माइनस 3.94 आप देखना जो भी value आ रही है वह 5.64 परसेंट कोर लोज जो है 5.64 परसेंट आपका डाउन हुआ है जो कोर लोज है वह 5.64 परसेंट डाउन हुए ठीक है भी यह था मेरे पास question number 9 ठीक है भी तो 5.64 परसेंट डाउन हुआ है ठीक है आपको निकाल लीजेगा next आईए question number 10 question number 10 जो है यह बिल्कुल वैसा ही आ जैसा question मैंने आपको question number 4 जो दिया था ठीक है तो देखें question 10 क्या कर रहे ठीक है question 10 क्या कर रहे सुनिए the self and the mutual inductance of the two winding is self inductance दे रखा है L1 which is a 4 millihenry ठीक है and L2 is 6 millihenry L2 is 6 millihenry ठीक है M is 1.8 millihenry 1.8 millihenry ठीक है भी यह दे रहे रहे आपको the current in the winding 1 when the winding when this winding is connected to 130 volt 500 by pi hertz supply and the load of 0.2 millihenry is connected across the winding 2 assume the power losses in the winding and the magnetic circuit to be negligible यह बता है यह कर रहे है जो मेरी winding 2 है जिसका आपको inductance दे रखा है आपको inductance इसका कितना है 6 millihenry और इसका है 4 millihenry और यह coupled है और coupling कितना है बता है में कितना है 1.8 millihenry अब यह कर रहे है अगर मैं यहां पर कोई inductance लगा दूँ जिसकी value कितना है बता है जिसकी value कितना है बता है जिसकी value है अगर मैं को सोर्स लगा दूँ ठीक है तो आपको पताना है क्या चीज़ पावर लोस इंद वाइंग एंद मेगनेटी सर्कृट नेगलेजिबल करने आपको बताने है तो कैसे करेंगे तो बहुत ही आसान हो गया या जो सर्कृट बना वो नेटवर्क त्योरी का हो गया बटकर आप इसको ट्रांसोर्मर की तरह सोल कर रहे हो जो देखिए तो एक ही वाल्यू वान लीजिए यहां पर आपको एकी वाली वन-लन लेनी पड़ेगी और यहां पर आप इंडेक तैंस लगा दीजे और यहां फिर एकी वाली वन-लन लिहन नेक्षक्ट बनाओ वही बात है जो आपने अपा पुन डॉंधं थे ठिक है तो तो बन जाएगा four point two millihenry ठीक है और यहां पर point two millihenry यह आपको इरख और यह यह और जो M यह one point eight millihenry तो हो जाएगा बस question ठीक है equivalent L निकाल लो यहां से ठीक है और यह current आजाएगा primary तो मेरे पास रखर ऐगा तैट विल भी thirty seven point three eight आप निकाल गप thirty seven point three eight एम्पियर यह आएगा करना बड़ा असान है 130 वोल्ट है यहां पर आरमस वैल्यू फ्रिक्वेंस आपको देखे पहले तो एल एक्वेलेंट निकाल लो इसका यहां तक का यह दोनों सीरीज में है उसके पैरलल में यह दे रखा है उसके सीरीज में यह दे रखा है तो जैसे र वन थर्टी डिवाइड भाई जो आपका इक्वेलेंट रियक्टेंस है उसको डिवाइड कर दीजे आपके पास करेंट आजएगा ठीक है ना तो कोशन बहुत सिंपल था आप इस तरह से करोगे तो लंबा जाएगा आई वन आई टू फिर उसको सोल करोगे उससे बहुत ल तो इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा भी ठीक है चैनल को सब्सक्राइब कीजेए यह इंपोर्टेंट है बेल आइकन प्रेस कर दीजेगा इससे आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे आपको कोर्सिस के अगर आपको जानकारी लेनी है तो हमारी जो वेबसाइट है c.edu .co.in इस पर विजिट कीजिए और अगर कोई कोरी है आप इस नंबर पर आप में कोल कर सकते हो ठीक है भी तो आज का जो एपिसोड है उसमें इतना ही दोस्तों नेक्स्ट एपिसोड में आप से फिर से मुलाकात होगी पढ़ते रहें मुस्कुराते रहें और मेहनत करते रह किये नेक्स्ट ताइम आप से मिलते हैं थैंक यू